हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल Invest For Wealth में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। Yes bank में एक्चुअल में काफ़ी न्यूज़ेस वगैरह हैं, तो उस न्यूज़ेस को डिस्कस करेंगे और साथ में समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले दिनों में हमें Yes Bank कहाँ देखने को मिल सकता है। जी हाँ बिल्कुल, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, bell icon को हिट कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अगर आप हमारे लिंक के थ्रू अपस्टॉक्स में अकाउंट ओपनिंग करते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक, लिंक मिल जाएगा सबसे ऊपर ही। अगर आप अकाउंट ओपन करते हैं अपस्टॉक्स में तो हम आपको अपने WhatsApp ग्रुप में ऐड कर लेते हैं और जहाँ पे आपको काफ़ी बढ़िया हम मार्केट के साथ कनेक्ट रखते हैं, काफ़ी बढ़िया अर्निंग के आ, किस तरह से अर्निंग किया जाए एक्चुअल में tips वगैरह प्रोवाइड भी करते हैं थोड़ा बहुत। तो अगर आप चाहते हो हमारे साथ जुड़ना तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अपस्टॉक्स में अकाउंट ओपन कर लीजिए। अकाउंट बिल्कुल फ्री ओपन होगा, बेस्ट ब्रोकर है इंडिया का, और फिर मचाएंगे मिलके, ठीक है ना। चलिए बातचीत को आगे बढ़ाएंगे। Yes bank का अगर भाव देखें सोलह रुपये दस पैसे सामने हमें नज़र आ रहा है। कल एक हमें तेज़ी नज़र आई थी। आप यहाँ पर अगर मैं चार्ट को थोड़ा सा जूम करूँ तो आपको समझ में आएगा। ये देखिए, एक्चुअल में यहाँ से तीन दिन लगातार हमें गिरावट देखने को मिली थी और पंद्रह रुपये पचास पैसे के आसपास भाव आ गया था। उसके बाद कल हमें जो मार्केट में प्रॉब्लम्स नज़र आई कि टेक्निकल ग्लिच आ गया था एनएससी के में, फिर उसके बाद टाइम को थोड़ा सा एक्सटेंड किया गया, टाइम को बढ़ाया गया, पाँच बजे तक ट्रेडिंग हुई। तो यहाँ पर पंद्रह रुपये इकहत्तर पैसे से सोलह रुपये पचास पैसे, सोलह रुपये चालीस पैसे तक आपको जाता हुआ यह शेयर दिख गया। आज अगर देखेंगे थोड़ी सी गिरावट के साथ क्लोजिंग हुई है और लो जो है सोलह, अगर आज का लो हम देखेंगे चार्ट के ऊपर ही तो सोलह रुपये पाँच पैसे और हाई जो सोलह रुपये तीस पैसे का दिखा और अभी जो क्लोज हुआ है सोलह रुपये दस पैसे के आसपास क्लोज हो गया है। वॉल्यूम की अगर बात करेंगे तो मैं यहाँ पर वॉल्यूम बार भी बनाऊंगा और कल का वॉल्यूम आप देखोगे तो आप देखिए कल के वॉल्यूम के मुताबिक आज का वॉल्यूम कम है और जो कल का वॉल्यूम है वो पिछले कई दिनों के वॉल्यूम से ज़्यादा है। ये वाला अगर हम जो ग्रीन कैंडल बना है, ये लंबा ग्रीन कैंडल बना है सोलह रुपये पचास पैसे तक का, इसको छोड़ दे अगर तो देखिए सारे कैंडल्स से ज़्यादा वॉल्यूम कल रहा है। आज भी थोड़ा कम वॉल्यूम के साथ गिरावट आई है। कुछ न्यूज़ेस है इसमें, बहुत सारे लोग आपको बहुत कुछ कह रहे होंगे, टारगेट दे रहे होंगे दो सौ, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार का। तो आ, कुछ न्यूज़ेस हैं, बहुत सारी अफवाहें भी हैं, उन अफवाह को भी हम यहाँ पर क्लियर करेंगे। देखिए एनएससी ने निफ्टी में शेयर्स को रिस्ट्रक्चर करता है, निफ्टी के शेयर्स को nifty 50 पचास शेयर मिल के निफ्टी बनता है और उसके बाद आ, उसको रिस्ट्रक्चर करता है। तो आपको लोगों को क्या दिखा कि गेल इंडिया जो है वो गेल को बाहर निकाला गया, आउट किया गया और यहाँ पर टाटा कंज्यूमर जो कि हमारा सजेस्ट किया हुआ था स्टॉक, वो टाटा कंज्यूमर एंटर हुआ, आपको दिख गया यहाँ पे टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट, ठीक है ना, बढ़िया बात है। लेकिन आ, आ, क्या आपको पता है ये nifty 50 में जब कोई स्टॉक आते हैं तो उससे पहले उनको निफ्टी नेक्स्ट 50 में आना पड़ता है।
तो यहाँ पर निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में आपको कौन आता हुआ दिखा है? Yes bank आता हुआ दिखा है। जी हाँ बिल्कुल। और ये अफवाह फैल गई, कई यूट्यूबर्स वीडियो बनाने लग गए, मैंने देखे भी कि अब तो टारगेट बहुत बड़ा आ गया, अब तो ये nifty 50 का शामिल हिस्सा बन जाएगा। तो आपको मैं क्लियर कर दूं सबसे पहले कि देखिए nifty 50 में आने के लिए बहुत सारी क्राइटेरियाज हैं, ज़रूरी नहीं है कि जो स्टॉक निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में आ गया वो nifty 50 में आ ही जाएगा। तो बहुत सारी क्राइटेरियाज हैं यहाँ पर, उस क्राइटेरिया को जब तक फुलफिल नहीं करता है तब तक वो nifty 50 का हिस्सा नहीं बन पाएगा। जिसमें से एक सबसे मेजर क्राइटेरिया है कि एफ एंड ओ में ट्रेडिंग होनी चाहिए। एफ एंड ओ मतलब क्या है? Future and option. और आप सबको पता है कि Yes Bank का फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेड नहीं होता। अगर आपको देखना है कि कैसे पता लगेगा कि होता है कि नहीं होता, तो सीधा आप एन एस ई की वेबसाइट पर जाइए। देखिए Educational video है तो वीडियो को पूरे एंड तक देखिएगा, तभी आपको बहुत कुछ समझ में आएगा, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पर पुराना वेबसाइट पे ही चलता हूँ क्योंकि मुझे नया इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। तो आपको क्या लगता है, पुराने वाला ज़्यादा सही था कि नया वाला ज़्यादा सही था एन एस ई का? तो यहाँ पे मैं सीधा लिखता हूँ Yes Bank, ठीक है ना। ये आ गया, देखिए मैं सीधा इस पर क्लिक कर लिया हूँ और यहाँ पर देखिए आप मार्केट ट्रैकर बोलकर आ रहा है और इसके ऊपर देखिए खाली है, कुछ भी नहीं आ रहा है। मार्केट ट्रैकर के पास देखिए कुछ भी ऊपर नहीं है, ठीक है ना। अब मैं आपको कोई nifty 50 का स्टॉक उठाता हूँ, जैसे कि टाटा कंज्यूमर का बात चल रहा था तो टाटा कंज्यूमर को ही ले लेते हैं, तो या फिर गेल इंडिया को लेना है, गेल इंडिया को आप ले लीजिए, जिसको मर्जी ले लीजिए, गेल को ही ले लेते हैं जो कि जो यहाँ से निकल गया nifty 50 से। अब देखिए यहाँ पे क्या था, आ, टाटा का, ये टाटा कह रहा हूँ मैं, आ, Yes Bank के ऊपर क्या आ रहा था, मार्केट ट्रैकर के ऊपर कुछ भी नहीं था ना। यहाँ पे देखिए get derivative quote and option chain, यहाँ पे नज़र आ रहा है ना आपको। It mean कि जो गेल है वो ऑप्शंस का भी प्लेयर है, ऑप्शंस में भी उसकी ट्रेडिंग होती है। लेकिन आपने ये चीज़ को नोट कर लिया, अब मैं Yes Bank दोबारा लगाऊंगा। लेकिन Yes Bank में क्या है, ऑप्शंस में ट्रेडिंग नहीं होती है, फ्यूचर में ट्रेडिंग नहीं होती, पहले होती थी, अभी बंद हो गई है। पहले आ, ये Yes Bank हुआ भी करता था nifty 50 का हिस्सा, आप सबको पता भी होगा। तो अभी दिल्ली बहुत दूर है, नेक्स्ट नेक्स्ट फिफ्टी में आने से ऐसा नहीं है कि अब ये आ जाएगा। अगर इसके प्राइस में बहुत ज़्यादा जंप आपको देखने को मिल भी गई, ये सोलह रुपये का शेयर एक सौ साठ रुपये का भी हो जाता है, तब भी आ, जब तक क्राइटेरियाज नहीं फुलफिल होंगे तब तक ये नेक्स्ट nifty 50 में नहीं आएगा। आज अगर देखें तो अड़तालीस परसेंट की हमें डिलीवरीज होती हुई दिखी हैं, दो करोड़ तिहत्तर लाख पचपन हज़ार दो सौ अठहत्तर शेयर्स की डिलीवरीज हुई हैं। और टोटल क्वांटिटी अगर ट्रेड देखोगे आप तो पाँच करोड़ पैंसठ लाख तिरानवे हज़ार सात सौ अट्ठासी शेयर्स की ट्रेडिंग हमें होती हुई नज़र आई है। तो अब यहाँ पर पॉजिटिव बातें भी कुछ हैं, ये नेगेटिव बात भी नहीं है, पॉजिटिव ही है। लेकिन अगर कोई ये सोच रहा है कि भैया हम इस शेयर में घुसेंगे, बहुत माल उठाएंगे, अब तो ये nifty 50 का हिस्सा आने वाला है, तो मैं कहूँगा रुक जाइए। जो इसमें ऑलरेडी फंसे हैं वो भैया बहुत रो रहे हैं, बहुत पछता रहे हैं, तो आपको रोने की ज़रूरत नहीं है, मैं तो ऐसा कहूँगा। हाँ, अगर बहुत लंबा बहुत लंबा आपके पास समय है ना, बहुत लंबा समय, मतलब दस साल पंद्रह साल आप वेट कर सकते हो, तो you can buy this stock, क्योंकि अभी ये कोई इसका फेयर वैल्यू नहीं है, अपने बुक वैल्यू से बहुत ऊपर चल रहा है स्टॉक। ऐसा नहीं है कि बहुत सस्ता मिला, चार सौ का था तो पंद्रह का आ रहा है तो बहुत सस्ता है, ऐसा कुछ नहीं है।
तो अभी क्या है, यहाँ पर अगर कोई लंबे समय के लिए उतरता है तो काफ़ी लंबा टाइम चाहिए, अदरवाइज मार्केट में बहुत सारे अच्छे स्टॉक्स हैं, आप मार्केट में अदर स्टॉक्स पे जा सकते हो, ठीक है ना। अब जो यहाँ पर ऑलरेडी फंसे हुए हैं, जिनके पास ऑलरेडी माल है, तो उनको मैं यही कहूँगा इंतज़ार करो, इंतज़ार का फल बढ़िया होगा और आने वाले दिनों में आपको अच्छी तेज़ी इसमें देखने को मिलेगी। देखिए अच्छी तेज़ी आने का अनुमान मैं क्यों लगा रहा हूँ, क्योंकि अगर आप एक रिपोर्ट देखोगे ना, सबसे पहले मैं आपको ये रिपोर्ट दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ पर एक न्यूज़ निकाल के रखा था कि कहीं मैं हवा में बातें तो नहीं कर रहा हूँ, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी वाली बातें जो कर रहा हूँ, तो उसके लिए मैं यहाँ पे आऊँगा और यहाँ पे मैं ढूँढने की कोशिश करूँगा ये सब क्या हो रहा है, एड्स वगैरह बहुत आ जाती है। ये आ, इसको काट देता हूँ मैं, ठीक है ना, और मैं यहाँ पे दोबारा चलता हूँ, <coughs> ये न्यूज़ लगा लेता हूँ मैं और आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए, अगर आप देखोगे Nifty next fifty index, Adani enterprises, Apollo hospital enterprises, GAIL India, GAIL India next Nifty fifty से निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में आ गया है, ठीक है ना। तो GAIL India, Jubilant food works, M R F, Vedanta भी आपको देखिए यहाँ पर शामिल होता हुआ नजर आया, वेदांता और Yes Bank, देखिए आप will be included in the index. तो ये आ, मार्च में होता है, मार्च में ये अभी अगर इसमें का अनाउंसमेंट हुआ है तो अभी ये नेक्स्ट फिफ्टी में नहीं दिखेगा, ये मार्च में दिखेगा, एंड ऑफ द मार्च, और न्यू फाइनेंशियल ईयर के लिए ये है। तो अब इसमें पॉजिटिव न्यूज़ मैं क्या ले रहा हूँ, पॉजिटिव न्यूज़ मैं ले रहा हूँ कि देखिए यहाँ पर आ, अगर आप देखोगे आर्टिकल्स वगैरह चेक करोगे, और वैसे ही मैं आपको बताऊँ कि पॉजिटिव इसलिए हूँ क्योंकि रिटेल को ना बहुत ज़्यादा यहाँ पर ध्यान दिया जा रहा है रिटेल बिजनेस के लिए। एमएसएमई आपको पता है आ, कितने सारे इन्होंने प्रोग्राम चलाए एमएसएमई के लिए, और बिना कोलेटरल का लोन दे रहे हैं और कितना कुछ कर रहे हैं। क्रेडिट कार्ड के लिए बहुत ज़्यादा फोकस है इनका, रिटेल लोगों को लोन देने के लिए बहुत ज़्यादा फोकस्ड है। तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि आ, इनकी सेल्स, इतनी आय जो है वो बढ़ती हुई नज़र आएंगी। बहुत सारे ब्रोकरेज हाउस यहाँ पर बैड एसेट वगैरह का ढोंग रच के कर रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता इतना ज़्यादा कुछ अभी यहाँ पर दिक्कतें का सामना इनको करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत मेहनत के साथ लगी हुई है इनकी टीम। तो पहला जो लेवल हमें दिख रहा है सत्रह रुपये पैंतालीस पैसे को अगर तोड़ के निकलता है, पहला स्टॉप जो होगा ये बड़े आराम से अट्ठारह रुपये साठ पैसे तक रीच कर जाएगा। और अगर अट्ठारह रुपये साठ पैसे को भी तोड़ के निकलता है तो नेक्स्ट स्टॉप इसका उन्नीस रुपये और उसके बाद आपको बीस रुपये पचास पैसे तक का भाव देखने को मिल जाएगा। होप सो कि सब कुछ गुड और बहुत जल्दी आपको ये लेवल्स देखने को मिले। Thank you guys, thanks for watching this video.